तो आज है थर्ड डे जो की है ब्लू कला तो ब्लू थी इंपर मैंने बना आ है ब्लू टी तो यह जो है एक रिफ्रेश्मेंट टाइप की रेसिपी है जो हम सर्फ कर सकते हैं इसके लिए सिर्फ आपको दो इंग्रीडियम्स लगेंगे इंग्लिश में तो इसे बटरफ्लाइ पी फ्लायर पूलते हैं हिंदी में कॉमनली ये श्रंक मुष्पी के नाम से जाना जाता है और इंडिया ये स्केन और हैर के लिए बहुत अच्छा है साथ ही इसमें होते हैं अंटी ऑक्सिजेंट अगर आप प्रेक्वस्ट राइम में से गंजियों कर रहें इसकी चायर तो ये मेरे गार्डन में इतने फूल आयते हैं तो मैंने निकाल लिया साथ ही वाइट कलर का भी जो था मैं आपको दिखा रही हूं और लाइट ब्लू कलर का भी है बट आज वो आया नहीं है तो सबसे पहले हम इसे एक पानी से लो लेंगे और इसके सीट एजीली वेलेबल हो मेरे पास यह जाधा पिटल्स वाले खुष पी तो आप देख सेटें सीगल पिटल्स वाले भी मिलते हैं तो सबसे पर्द हम लेंगे पानी दो कप आपको जितनी चाय बनानी है मुझे दो कप चाय बनानी थी तुमने तो कप पानी लिया है जैसी यह बॉइल होगा आपको इसमें add करना है जो फूल हमने तोड़ा है तो immediately जैसे आप देख सकते इसका color change होना start हो चुका है लगबख सिर्फ एक मिनिट के आपको boil करना है उससे जादा नहीं इसका कोई टेस्ट तो नहीं होता बट हां यह जो stress level है stress hormone उसको रिलीज करता है और बहुत अच्छा फील करता है जब भी आप इंटिक करेंगे तो तो अब मैंने गास बन कर दिया है अब हम इसे सर्फ करेंगे आप ऐसे भी इसे consume कर सकते हैं डायरेक्ट और जिने थंड़ा पसंद है तो इसे थंड़ा कीजिए आइस क्यूप्स डालिए और आप इंजॉई कर सकते हैं तो ब्लू टी आप डायरेक्ट ऐसे भी consume कर सकते हैं मैंने बस थोड़ा सा हनी आइड किया इसमें यह आप्शनल है टोटली स्किप कर सकते हैं अब हम कर सकते हैं आज का थीम था ब्लू तो मैंने कुछ सोचा कुछ रफ्रेशिंग सा बनाया जाए तो अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो ज़रूर लाइक कीजिए अब हम कन मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ नवराथी कनल सीरीज के साथ कीप सपोर्टिंग थैंक यू फो वाच्छी कीप साथ कीप साथ